हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए August 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि अगस्त मंथ में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है, क्या आपके Partner की एनर्जीज होंगी, क्या आप महसूस करेंगे, कौन सी छोटी-छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप अगस्त मंथ की एनर्जीज़ को बदल सकते हैं, अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। इनफैक्ट जिस साइन के साथ आप सबसे ज़्यादा रेजोनेट करते हैं, आपको लगता है कि ये साइन आपका है, आप उस साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं August 2024 की Love Tarot Reading. तो चलिए Sagittarius आप लोगों के लिए देखें कि August 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली अगस्त मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं two of cups and can't stop thinking of you. और ये कार्ड्स कहते हैं कि आप अपने Partner के साथ टुगेदरनेस चाह रहे हैं। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है तो ये टुगेदरनेस चाहना सब Sagittarius के लिए डिफर कर सकता है। टू ऑफ कप्स का कार्ड कहीं मैरिज की भी बात करता है, एंगेजमेंट की भी बात करता है, लिव इन की भी बात करता है, कहीं यू नो ज़्यादा कनेक्ट करना, ज़्यादा डेट पे जाने की भी बात करता है। तो इनमें से कुछ भी आप चाहते हुए दिख रहे हैं, यानी कि कुछ के लिए हो सकता है आपको ऐसे लग रहा है कि बस Partner के साथ शादी करनी है या फिर शादी हो जाए। कुछ के लिए हो सकता है कि आप लिव इन चाह रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है सिंपली यू नो आप ज़्यादा उनसे इंटरैक्ट करना चाह रहे हैं, ज़्यादा आप डेट पे जाना चाह रहे हैं। और यहाँ पर stop can't stop thinking of you का कार्ड कहता है कि आप रोक नहीं पा रहे अपने आप को, आपको बार-बार उनके ख्याल आ रहे हैं, बार-बार उनकी सोच आ रही है। होता है ना कभी-कभी हम इतनी कोशिश करते हैं कि हम उनके बारे में ना सोचें, लेकिन हम अपने आप को रोक नहीं पाते। तो कहीं इस तरीके की एनर्जीज आपकी रहती हुई दिख रही हैं। और यहाँ पर happy days ahead and strength के कार्ड्स कहते हैं आपको लग रहा है कि बस यू नो आप अपने Partner के साथ एक खुशहाल ज़िंदगी चाहते हैं, हमेशा के लिए उनका साथ चाहते हैं। और इसीलिए शायद कुछ चीज़ें आपको हर्ट कर रही हैं, कुछ चीज़ें आपको बुरी लग रही हैं, कुछ चीज़ें आपको फ्रस्ट्रेट कर रही हैं, कुछ चीज़ें आपको बॉदर कर रही हैं, लेकिन आप बहुत कंपैशनेटली, बहुत लविंगली हर चीज़ को डील कर रहे हैं। आप एक सब्र रख रहे हैं, आप एक पेशेंस रख रहे हैं। लेकिन कहीं देखिए एंड अगस्त के लिए फीमेल रनिंग का कार्ड कहता है कि आप इस सिचुएशन से बाहर निकलना चाह रहे हैं। देखिए यहाँ पर ज़रूर फीमेल रनिंग है, लेकिन ये आपके लिए है, तो आपके लिए ये रनिंग वाली, एस्केपिज्म वाली एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। और थ्री ऑफ कप्स का कार्ड कहता है इसीलिए शायद Partner के अलावा और लोगों से आप कनेक्ट कर रहे हैं और लोगों से आप मिल रहे हैं। कुछ Sagittarius के लिए हो सकता है कि कोई सेलिब्रेशन है, गेट टुगेदर है और आप उसको अटेंड कर रहे हैं, उस पर फोकस कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप यू नो Partner के अलावा, जैसे मैंने अभी बोला, और लोगों से मिल रहे हैं और लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा सोशलाइज कर रहे हैं, अपने फ्रेंड्स से ज़्यादा आप मिल रहे हैं। और देखिए रीज़न सबके लिए डिफ़र करेगा, कुछ के लिए हो सकता है कि आप अपने माइंड को डाइवर्ट करना चाह रहे हैं, अपने माइंड को Partner से हटाना चाह रहे हैं। और अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज है। और आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है स्ट्रेसफुल, और ये कार्ड कहता है कि जो भी आप लोगों के बीच में हो रहा है, Partner को बहुत स्ट्रेस हो रहा है, Partner को बहुत टेंशन हो रही है। और फोर ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि वो कहीं कुछ टाइम से या अगस्त स्टार्टिंग में थोड़ा सा विड्रॉ कर रहे हैं, उतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, उतना you know अपनी तरफ से आगे बढ़कर, अ, चीज़ें नहीं कर रहे हैं। रीज़न सब Sagittarius के Partner के लिए डिफर करेगा, लेकिन फिर से मैं कहूँगी डीपर लेवल के लिए स्ट्रेसफुल का कार्ड कहता है कि किसी चीज़ को लेकर एक स्ट्रेस, एक टेंशन वो महसूस कर रहे हैं। अब देखिए यहाँ पर एट ऑफ वॉन्ड्स का भी कार्ड है, तो हो सकता है कि एक मूवमेंट वो चाह रहे हैं, वो आगे बढ़ना चाह रहे हैं। अब यहाँ पर कुछ Sagittarius के Partner के लिए हो सकता है कि इस Relationship को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि इस Relationship से मूव ऑन करना चाह रहे हैं। अब देखिए मैं ये नहीं कह रही हूँ कि ब्रेकअप हो रहा है, मैं ये नहीं कह रही हूँ Relationship एंड हो रहा है, इक्का दुक्का Sagittarius के लिए हो सकता है, क्योंकि देखिए मूव ऑन का मतलब अगर हम लॉन्गर रन के लिए देखें तो कहीं Relationship एंड करना भी होता है। लेकिन यहाँ पर हम सिर्फ और सिर्फ अगस्त मंथ की रीडिंग कर रहे हैं। एट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड मिड अगस्त की एनर्जी ज़्यादा बता रहा है, तो कहीं मिड अगस्त में या तो देखिए बहुत एक्शन इनिशिएटिव्स लेंगे। हमने देखा कि स्टार्टिंग अगस्त में, अगस्त में नहीं इतने एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे थे, तो फिर से मिड अगस्त में या तो ज़्यादा एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं या फिर मूव ऑन करना चाह रहे हैं, इस Relationship से आगे बढ़ना चाह रहे हैं। डीपर लेवल के लिए वेस्टिंग टाइम का कार्ड कहता है, उनको ऐसा लग रहा है कि भाई उनको अपना समय वेस्ट नहीं करना, उनको अपना टाइम वेस्ट नहीं करना। अगर चीज़ें ठीक हैं नेक्स्ट लेवल पे चलते हैं, और अगर चीज़ें ठीक नहीं हैं आप दोनों के बीच में तो फिर मूव ऑन कर जाएं। और इसीलिए या फिर अदरवाइज भी नाइट ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि एक चेंज चाह रहे हैं, अगेन you know एक मूवमेंट चाह रहे हैं, लेकिन एंड अगस्त में उस तरीके से मूव ऑन नहीं कर पा रहे हैं। एक रेस्टलेसनेस हो रही है, एक एंजाइटी हो रही है। इनकमिंग कॉल का कार्ड एक दो चीज़ें कहता है, या तो आप उनको कॉल कर रहे हैं, आपकी कॉल वो नहीं उठा रहे हैं, उनको दिख रहा है कि आप कॉल कर रहे हैं, या फिर आपको कॉल करना चाह रहे हैं, नहीं कॉल कर रहे हैं, या फिर you know again आपसे कनेक्ट करना चाह रहे हैं, नहीं कनेक्ट कर रहे हैं। या ये भी हो सकता है वो कॉल कर रहे हैं और एंड अगस्त में आप उनका कॉल नहीं उठा रहे हैं, कुछ भी हो सकता है। और अब देखते हैं कि अगस्त मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए अगस्त मंथ के लिए सबसे पहला कार्ड है विश ग्रांटेड, और ये कार्ड कहता है कि अगर मन ही मन देखें तो शायद आप दोनों ही एक दूसरे के साथ you know हमेशा का साथ चाहते हैं। आप दोनों को ही मन ही मन में लग रहा है या लग सकता है कि भाई you know ये वही इंसान है जो हमने यूनिवर्स से मांगा था, जो हमने यूनिवर्स से चाहा था, लेकिन आप दोनों में से कोई एक बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं। अब आप दोनों में से कोई भी हो सकता है, लेकिन जो फीमेल हैं वो ज़्यादा लॉजिकल, एनालिटिकल होती हुई दिख रही हैं और इसीलिए क्रम्स का कार्ड कहता है कि चीज़ें किसी लेवल पे टूट रही हैं, किसी लेवल पे you know ख़राब हो रही हैं और इसीलिए यहाँ पे टेन ऑफ कप्स रिवर्स का भी कार्ड कहता है कि आप दोनों के बीच में काफ़ी प्यार मोहब्बत होने के बावजूद भी कहीं इश्यूज मसले रह रहे हैं, कहीं मिसिंग फीलिंग रह रही है, उस तरीके से चीज़ें नेक्स्ट लेवल पर नहीं पहुँच रही हैं, उस लेवल से या उस तरीके से चीज़ें कंप्लीट नहीं हो रही हैं, यानी कि मैरिज, एंगेजमेंट, ये सब चीज़ें चाह रहे हैं लेकिन हो नहीं पा रही हैं या इन्हीं से ही रिलेटेड इश्यूज मसले रहते हुए दिख रहे हैं। एंड इसीलिए या फिर अदरवाइज भी डेविल का कार्ड कहता है कि एक स्ट्रेस टेंशन रह सकता है, आप दोनों में से कोई एक थोड़े से कंट्रोलिंग, थोड़े से डोमिनेटिंग हो रहे हैं, या फिर अदरवाइज भी फिर से मैं कहूँगी एक टेंशन स्ट्रेस रहता हुआ दिख रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कि फिजिकल इंटीमेसी आप दोनों के बीच में रह रही है और जो भी हो कहीं डिवाइन गाइडेंस का कार्ड कहता है आप लोग गाइडेंस सीख करते हुए दिख रहे हैं कि भाई क्या करना चाहिए, इस Relationship को किस डायरेक्शन में लेकर जाना चाहिए, क्या आपका नेक्स्ट स्टेप होना चाहिए। तो ऑल इन ऑल देखें अगस्त मंथ बहुत ग्रेट नहीं जा रहा है लेकिन कुछ भी ख़राब नहीं हो रहा है और देखिए काफ़ी हद तक आप लोगों के ऊपर निर्भर करेगा कि ये मंथ कैसा जाता है, क्योंकि यहाँ पे देखिए अगस्त मंथ के लिए टेन ऑफ कप्स का कार्ड है लेकिन रिवर्स है, इसका मतलब प्यार है, इसका मतलब चीज़ें ठीक हो सकती हैं लेकिन कुछ इश्यूज़ मसलों की वजह से नहीं हो रही हैं। और अगर ये फिगर आउट कर लें कि क्या मसले हैं, क्या इशू हैं, बैठ के रिजॉल्व कर लें, सॉल्व कर लें, तो ten of cups you know upright हो जाएगा और चीज़ों को आप बेहतर कर पाएंगे। और यहाँ पे भी देखिए विश ग्रांटेड का कार्ड है जो अगेन मुझे कहता है कि आप दोनों के मन में एक दूसरे के लिए बहुत ज़बरदस्त you know प्यार है, मोहब्बत है और आप दोनों ही बहुत डीपर लेवल पे एक दूसरे से कनेक्ट करते हैं, लेकिन शायद बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं। और जब भी हम ओवर लॉजिकल हो जाते हैं या ओवर इमोशनल हो जाते हैं, हम चीज़ों को ख़राब करते हैं। आइडियल सिचुएशन होती है हार्ट और माइंड का बैलेंस, तो इन्हीं चीज़ों को चेक करके करेक्ट करेंगे, अगस्त मंथ को बेहतर कर पाएंगे, नहीं तो मिक्स ही एनर्जीज अगस्त मंथ में रहती हुई दिख रही हैं। तो ये था Sagittarius आप लोगों के लिए अगस्त 2024 की Love Tarot Reading। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।